Hello everyone, welcome to our channel. My name is Tanveer Kaur और आज हम बात करने वाले हैं कि जो मार्केट में ग्रेन्स मिलते हैं वो हमारी हेल्थ को कैसे इफेक्ट कर सकते हैं। तो गाइज इसके लिए मैं आपसे एक बहुत छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि क्या आप लोग उन लोगों में से हैं जिनको लगता है कि अगर प्राइस ज़्यादा है किसी भी चीज़ का तो उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होगी? वेल गाइज, अगर आप ऐसा सोचते हैं then you are mistaken, because grains के मामले में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब ये हम जानेंगे इस वीडियो में आगे कैसे, और अगर आप लोग इन लोगों में से हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए देखनी बहुत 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 ज़रूरी है। तो आइए चलिए देखते हैं और समझते हैं। अब सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक जो ग्रेन है वो उसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। अब एक ग्रेन के तीन पार्ट्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं ब्रान, जर्म और एंडोस्पर्म। अब ब्रान क्या है, जो सबसे आउटर लेयर होती है ग्रेन की उसको हम बोलते हैं ब्रान। ये क्या करता है, इसमें ना फाइबर्स होते हैं। अब ये फाइबर्स जो है आपके खाने को पचाने में हेल्प करते हैं। इससे क्या होता है, आपकी डाइजेशन अच्छी होती है। प्लस ये क्या करते हैं, जो आपकी बॉडी में टॉक्सिन्स है, जो आपको जंक फूड या कुछ भी बाहर का अनाप शनाप खाने से जो आपको मिलता है केमिकल्स वगैरह, टॉक्सिन्स या पॉइजनस सब्सटेंसेस, ये उसको भी एलिमिनेट करता है। और इससे क्या होता है, आपकी जो इंटेस्टाइन है और जो कॉलन है वो क्या रहती है, वो साफ रहती है। प्लस ये क्या करता है, ये जो आपकी बॉडी में शुगर लेवल्स होते हैं, ब्लड प्रेशर है, ये उस चीज़ को रिड्यूस करता है, उस चीज़ को नॉर्मल लेवल पे रखने की कोशिश करता है। अब थर्ड चीज़ जो इसमें है कि ये कैंसर के रिस्क को भी रिड्यूस करता है। कैंसर क्या गाइस, मतलब और कोई भी डिजीजेस हो, ये उन सबको हेल्प करता है। क्यों? क्योंकि जब आपकी डाइजेशन ही अच्छी होगी, आपका स्टमक साफ है, आपका पेट साफ है, तो आपको कोई बीमारी होगी ही नहीं। अब सबसे ज़रूरी बात जो यहाँ पे नोट करने वाली है वो ये है फाइबर के बारे में कि जो हमारी बॉडी में गुड बैक्टीरिया होते हैं ना इतने सारे, उन सबको क्या चाहिए होता है, उन सबको उनका जो सोर्स ऑफ फूड है वो फाइबर है। तो अगर आपकी बॉडी को फाइबर मिल रहा है, इसका मतलब आपकी बॉडी में जो बैक्टीरिया है, जो गुड बैक्टीरिया है, उनको खाना मिल रहा है उनका, जो कि है फाइबर। और अगर गुड बैक्टीरिया ज़्यादा होंगे तो आप हेल्दी रहोगे, आप अच्छे रहोगे, आपकी सेहत अच्छी रहेगी। है ना ये बहुत अमेजिंग बात। अब चलते हैं दूसरे पार्ट पे जो कि है जर्म। अब जर्म जो है वो ऑलवेज या मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम ये रिप्रोडक्टिव वर्ड से रिलेटेड रहता है। तो अब जर्म की जो है यहाँ पे दो फंक्शंस हैं। ये क्या करता है, ये रिप्रोडक्टिव पार्ट है, इसका मतलब क्या है कि ये न्यू प्लांट्स को डेवलप करने में उनकी हेल्प करता है कि वो डेवलप हो सके। और जो दूसरा फंक्शन है इसका वो ये कि इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं हमारी ग्रोथ या डेवलपमेंट के लिए। तो कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स हो सकते हैं, जैसे कि विटामिन बी हो गया, विटामिन ई हो गया, मिनरल्स हो गए, मैग्नीशियम हो गया, पोटेशियम हो गया, वगैरह वगैरह। तो ये जितने भी न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं ताकि हम फिट या हेल्दी रह सकें, इसके लिए हमें जो है ये जो सेकंड लेयर है ग्रेन की वो ज़रूरी होती है। तो आपको अभी तक इतना तो समझ आया होगा कि जो पहली दो लेयर्स हैं, ब्रान और जर्म, इनसे हमें बहुत कुछ न्यूट्रिशियस जो है वो हमें मिलता है। अब हम चलते हैं थर्ड लेयर पे और जो थर्ड पार्ट है उस पे हम चलते हैं, इसको हम बोलते हैं एंडोस्पर्म।
अब एंडोस्पर्म क्या करता है? एंडोस्पर्म को हम सीड भी बोलते हैं। इसका मतलब कि ये ना खाने को स्टोर करता है। प्लांट्स में जो भी खाना बनता है ना, वो इस सीड में यहाँ पे जो है वो स्टोर होता है। तो जितना भी फैट है आप कह सकते हैं, जितना भी खाना है वो आप यहाँ पे स्टोर होता है, इसमें कुछ भी न्यूट्रिशियस नहीं है। तो ये चीज़ आपको जो मार्केट में आजकल खिलाई जा रही है ना, वो ये एंडोस्पर्म खिलाया जा रहा है। अब इस एंडोस्पर्म में जो स्टार्च की फॉर्म में फूड स्टोर है, ये क्या होता है, ये ग्लूकोज में ब्रेक डाउन हो जाता है। ग्लूकोज में ब्रेक डाउन होने के बाद जो इंसुलिन एक हार्मोन होता है, ये उसके लेवल को इंक्रीज कर देता है। अब अगर इंसुलिन का लेवल इंक्रीज हो जाएगा तो मतलब आपकी बॉडी में शुगर ज़्यादा हो गई। अब वहीं से जो है सारी बीमारियां स्टार्ट होती हैं, because वो जो हार्मोनल लेवल है वो ठीक नहीं है, वो अनबैलेंस हो जाता है। तो उसकी वजह से आपको जो है डिजीज होने स्टार्ट होते हैं। अब इससे बहुत सारे डिजीजेज होते हैं, जैसे कि डायबिटीज़ मेलाइटिस हो गया, कैंसर हो गया, हार्ट डिजीज हो गए, और तो और डायमेंशिया आपने सुना होगा, ये भी डिजीज इससे होता है। तो गाइज ये हम सबके लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसके बारे में जानना या अवेयर होना हमारे सबके लिए बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं, मैं आपको ये बता दूं कि आजकल हम जो खाना खा रहे हैं या हम जो ग्रेन्स खा रहे हैं, बेसिकली जितने भी ग्रेन्स हैं वो सब प्रोसेस्ड होके आते हैं। अब प्रोसेस्ड का यहाँ पे क्या मतलब है? प्रोसेस्ड का मतलब कि जो पहली जो दो लेयर्स है ना न्यूट्रिशन वाली, जिसमें कि है हमारी ब्रान और जर्म, वो इनसे निकाल दी जाती हैं या फिर हम बोलें कि इनसे रिमूव कर दी जाती हैं। अब अगर जो न्यूट्रिशन ही रिमूव हो गया तो आपके पास क्या बचा? एंडोस्पर्म। अब एंडोस्पर्म में तो कुछ नहीं है, उसमें तो स्टोर किया हुआ है, उसमें खाना स्टोर है। अब उससे क्या होता है, ओबेसिटी होती है, diabetes होती है, कैंसर होता है। तो जितने भी आजकल वर्ल्ड में जितने भी डिजीजेस हो रहे हैं ना, वो इसी की वजह से हो रहे हैं, क्योंकि हम पॉलिश्ड खाना खा रहे हैं। पॉलिश्ड का मतलब जिसमें सिर्फ और सिर्फ एंडोस्पर्म है और पहले की दो लेयर्स नहीं है, मतलब न्यूट्रिशन है ही नहीं। तो गाइज आप लोगों को ये जानना बहुत ज़रूरी है, ये अवेयर होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि आप क्या खा रहे हो और क्या नहीं खा रहे हो। तो I hope मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी। I hope आप सबको समझ में आया होगा। So you guys need to make sure कि आप क्या खा रहे हो, क्या अच्छा है। आपको ये पता होना चाहिए कि आप इन सब चीज़ों को जो है मिनिमल अमाउंट में लो, ताकि लिमिटेड अमाउंट में लोगे तो क्या है, आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी। So I hope you all understood very well. हम आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।